एलो फ्रेंट्स कैसे आप सभी उमीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे असलम अलेकूम तो अभी दुफेर का टाइम है और मैं गवार की सबजी और मसूर की दाल बना रही हूँ तो सबसे पहले मैं बनाओंगी गवार की सबजी उसके लिए मैंने कांदा ली हूँ बारिक काटा हुआ फिर टुमेटो बारिक काटेंगे हरा मसाला लाल मिर्ची पाउडर हल्दी पाउडर गरम मसाला पाउडर थोड़ा सा जीरा पुटेटो और गवार गवार को मैंने तोड के अच्छे से साफ पानी से धो के रखी हूँ अभी मैं कांदे को बगारने रखूंगी तेल डाल कर फिर कांदा अच्छे से ब्राउन होने के बाद तुमेटो जीरा और सब मसाले डाल कर अच्छे से भूनूंगी फिर मैं डालूंगी पुटेटो और मिक्स करूंगी अब मैं थोड़ा से पानी और नामक डाल कर पकने रखूंगी कुछ देर के लिए अब ही मैं इधर पे गवार भूनूंगी हलकी आँच पे गवार को अच्छे से भूनने के बाद एक प्लेट में निकालेंगे जो मैंने मसाले को पकने रखी थी तो अब मैं गवार डाल कर अच्छे से मिक्स करूंगी अच्छे से मिक्स करने के बाद पानी दाल कर पकने छोड़ेंगे दस से पंदरा मिनट तक तो फ्रेंड्स अब हमारी गवार की सबजी बन के तयार है आप सभी देख सकते तो फ्रेंड्स मैं अभी मसूर की दाल बना रही हूँ तो फ्रेंड्स आप लोग मेरे चैनल में कांटिनियों बने रहे तो अभी मैंने लिहूद मसूर की दाल जो के गला के रखी थी और मसूर की दाल की सिटी सिप दो लेंगे तो फ्रेंट्स मैंने यहां कांदा बगार के रखी थी और अभी मैं टोमेटो, कड़ी पत्ता, नमग, लाल मिर्ची पाउडर, गरम मसाला पाउडर, हल्दी पाउडर और पीसा होगा हरा मसाला और थोड़ा सा पाने दाल कर अच्छे से बुनेंगे और फिर भुनने के बाद मसूर की दाल दाल कर अच्छे से मिक्स करेंगे फिर मैं पाने दाल कर मेडियम ग्यास पे पकने रखोंगी 5-10 मिनट तक तक हमारी दाल अच्छे से पक जाए तो फ्रेंड्स दोनों रेसेपी हमारे बन चुके हैं आप लोग देख सकते हैं प्रेंड्स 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 तो अभी शाम हो रही है और सब लोग जा रहें अरीबूर अम्मी दुकान जा रहें कुछ सामन खरीदने और चोटे पुपी आये थे वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर किजिए फिर मिलते हूं ऐसी नेक्स वीडियो में लाफिस बाई करें अच्छी आदा है